मेरे बच्चो आज रात को मुझे बहुत अजीब सपना आया। मैंने सुना है सुभह के सपने सच होते हैं। मैं सपनों में डर गया था। आपने अकसर अपने आसपास के लोगों को ऐसा ही कुछ कहते हुए सुना होगा। दरसल सपनों का मनो विज्ञान हमेशा से इंसानों के लिए कौतूहल का विशय रहा है। दार्शनिक, वैज्ञानिक और मनो चिकित्सक। सभी ने सपनों की व्याख्या अलग-अलग तरह से की है। यूनान के दार्शनिक हिपोक्रेटस का मानना था कि सोने के बाद आत्मा श जोध का विशय है। लेकिन जोतिश के अनुसार सपनों में दिखाई देने वाली हर चीज कुछ न कुछ इशारा करती है। आईए जानते हैं सपनों की सच्चाई। सपने में पानी का इस तरह दिखाई देना होता है शुब शुब। स्वपन शास्त्र के अनुसार अगर आप सपने में बारिश होते हुए देखते हैं तो ये आपके लिए एक शुब संकेत है। इसका अर्थ धन और भौतिक लाब से होता है। ऐसा सपना इशारा करता है कि आपको शुब समाचार मिलने वाला है और आपके अटके हुए काम पूरे होने वाले हैं। वहीं अगर आप सपने में जमा जम बारिश देखते हैं तो इसका अर्थ है मा लक्ष्मी आप पर प्रसन्न होने वाली है। व्यापार और नौकरी में तरक्की की प्रबल संभावना है। यदि किसी व्यक्ती ने सपने में साफ पानी देखा है तो ये सपना एक शुब सपना माना जाता है। इसका अर्थ है नौकरी पेशा लोगों को उन्नती मिलने वाली है। घर में किसी तरह के धार्मिक या मांगलिक कार्य का आयोजन होने वाला है। समुद्र का पानी होता अशुब संकेत। अगर आप सपने में समुद्र का पानी देखते हैं तो ये अशुब माना जाता है। स्वपन शास्त्र के अनुसार इस तरह के सपने देखने के बाद मनुष्य को वाहन सावधानी पूर्वक चलाना चाहिए और उंचाई वाली जगहों पर सावधानी से जाना चाहिए। ये सपना भविश्य में सावधानी बरतने की तरफ इशारा करता है। सपने में ग अगर आप ऐसा सपना देखते हैं, जिसमें आप गहरे पानी में डूब रहे हैं, ये इस बात का संकेत है कि आप किसी डर या दुख में हैं। सपने में अपने आपको उस व्यक्ति को उन घटनाओं के बारे में सोचना बंद करना चाहिए, जो गुजर चुकी हैं। आपको किसी भी तरह की चिंता नहीं करनी चाहिए और अपने मन को शांत करने का प्रयास करना चाहिए। खुद को दरिद्र रूप में देखना, आप सपने में खुद को गरीब। दरिद्र देखते हैं तो आपके लिए ये स्वपन अच्छा है। आपको इससे परेशान होने की आवशक्ता नहीं है। ऐसे स्वपन का मतलब आपके धन में वृद्धी होना है। ये अठके हुए धन के वापस मिलने का भी संकेत है। सपने में तोता देखना. अगर आपको सपने में तोता नजर आता है तो इसका मतलब है कि आपको कोई अच्छा समाचार मिलने वाला है. आपके जीवन में सुख की शुरुआत होने वाली है. तोता हमेशा से सवभाग्य का प्रतीक माना गया है. सपने में पहाड पर चढ़ना, सपनों में पहाड चढ़ने का मतलब आप जीवन में उन्नति करने वाले हैं इस तरह के सपने हमेशा सफलता के शिखर पर जाने की ओर इशारा करते हैं सपने में फलों का पेड दिखाई देना अगर आप सपनों में फलों से लदा हुआ व्रिक्ष देखते हैं तो ये आपके जीवन में आने वाली धेर सारी खुशियों की ओर इशारा करता है फल फूल खुशी का प्रतीक माने गए हैं फूलों से लदा पेड खुशियों के आगमन का ही संकेत माना जाता है मृत्यू देखना अगर आप सपनों में अपने किसी भी परिजन की मृत्यू होते हुए देखते हैं तो समझिये उनकी आयू में वृध्धे हो गई है हिंदू शास्त्रों में इस तरह के सपनों को गलत नहीं माना जाता शिव पार्वती को देखना भगवान शिव पार्वती जिन्हें सपनों में एक साथ दिखाई देते हैं उनके लिए शुभ माना जाता है खास तोर पर ऐसे लोगों के लिए जिनका विवाह नहीं हो रहा है सपने में शिव पार्वती के दर्शन होना जल्दी विवाह होने का संकेत है भवन का निर्मान देखना सपनों में भवन का निर्मान दिखाई देने का मलतब है आपके जीवन में उन्नती होने वाली है आपको धन की प्राप्ती होने वाली है जाडू का दिखना हिंदू शास्त्रों के अनुसार सपने में जाडू का दिखाई देना शुब संकेत होता है जाडू को माता लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है इसका सीधा संकेत है आपको धन लाब होने वाला है सपने में नेवले का दिखना सपनों में नेवले का दिखना शुभ माना जाता है धर्म शास्त्रों और पौरानिक माननेताओं के अनुसार नेवला नजर आने का मतलब है हमारे आर्थिक पक्ष का मजबूत होना सपने में मंदिर देखना सवपन शास्त्र कहता है कि यदि कोई व्यक्ति सपने में मंदिर देखता है तो यह सपना आपको व्यापार में मुनाफा और धन प्राप्ति का संकेत देता है ऐसे सपने जीवन में उन्नती के प्रतीत होते हैं मेरे बच्चो इन सब के अलावा आपको सपने में कोई और चीज दिखती है तो कमेंट करके बताओ और कमेंट में हर हर महादेव जय मातादी लिख कर इस वीडियो को लाइक कर दो और इस तरह के ज्यानवर्धक वीडियो और देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन अउन कर लो